हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 11th English का Hornbill बुक से सिक्स्थ चैप्टर Silk Road. ठीक है, इसके राइटर हैं Nick Middleton. चलिए देखते हैं इस स्टोरी को। ये स्टोरी काफ़ी स्टूडेंट को काफ़ी टफ लगता है ये स्टोरी, और ये स्टोरी है भी टफ थोड़ा समझने में, क्योंकि इस, इसमें जो वोकेबुलरी यूज़ किया गया है थोड़ा कठिन वाला यूज़ किया गया है। ठीक है, तो वीडियो को आराम आराम से देखिएगा, आपका एंड तक सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ से लिखा है कि a flawless half moon floated in a perfect blue sky on the morning we said our goodbyes. अब यहाँ पे वी कौन है, इतना तो हमें समझ में आ रहा है कि कुछ लोग हैं। ठीक है, मॉर्निंग का समय है और ब्लू स्काई है, काफ़ी क्लियर स्काई है, और उस क्लियर स्काई में एक एकदम क्लीन सा हाफ मून, आधा चाँद दिख रहा है। तो उस सुबह में जब हमने गुड बाय किया, जब हम वहाँ से रवाना दिए, ठीक है, तो सीन मतलब वहाँ का जो इन्वायरमेंट था ऐसा था। ठीक है, समझे यहाँ तक। अब कौन लोग कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं अभी हमें समझ में आएगा। आगे इसमें लिखा है कि extended banks of cloud like long French loaves glowed pink as the sun emerged to splash the distant mountain tops with a rose tint blush. बोला गया है कि यहाँ पे जो क्लाउड है वो एक्सटेंड हो चुका है, ऐसे खींच चुका है। ठीक है, ये क्लाउड, तो ये क्लाउड किसकी तरह दिख रहा है, लाइक लंबे लंबे फ्रेंच लोफ्स जो ब्रेड होते हैं, फ्रेंच ब्रेड, वैसे दिख रहे हैं ये क्लाउड। ठीक है, और ये क्लाउड पिंक कलर में ग्लो कर रहे हैं। कैसे? अभी मॉर्निंग का समय है तो सनराइज हो रहा है और इमर्ज टू स्प्लैश, और ये जो सन है कैसा रोशनी बिखेर रहा है इस माउंटेन टॉप में, रोज टिंट रेड कलर का रोशनी बिखर रहा है, इस वजह से ये क्लाउड्स जो है वो पिंक दिख रहे हैं, समझ, पिंक चमक रहे हैं, समझे यहाँ तक। चलिए फिर आगे देखिए, now that we were leaving, अब चूंकि हम यहाँ से जा रहे थे, कहाँ से जा रहे थे? फ्रॉम राबू, राबू से जा रहे थे। राबू कौन सा जगह है? राबू एक विलेज है in Tibet near Mount Kailash. Kailash पर्वत आपने सुना होगा, ये तिब्बत में है, चाइना, ठीक है, और वहाँ पे एक विलेज है जिसका नाम है राबू। तो ये लोग राबू से निकल रवाना दे रहे हैं, इतना तो हमें समझ में आ गया। तो चूंकि हम जा रहे थे तभी क्या करती है लैमो, लैमो एक लड़की है, said she wanted to give me a farewell present. Lamo कहती है कि वो मुझे फेयरवेल प्रेजेंट देना चाहती है, जाने से पहले गिफ्ट देना चाहती है। मुझे किससे? हमें इस स्टोरी का जो स्पीकर है, जो हमारे नरेटर है उन्हें, ठीक है। तो अभी तक हमें दो चीज़ पता चल गया, जो नरेटर है, स्पीकर जो है वो ये राबू नाम का जगह को छोड़ के कहीं जा रहे हैं, ठीक है। राबू है कहाँ? माउंट कैलाश के पास में एक विलेज का नाम है, ठीक है। तो जा रहे हैं तो वहाँ पे एक लड़की होती है लामो, हो सकता है ये स्पीकर को काफ़ी अच्छे तरीके से जानती हो, उनसे काफ़ी ज़्यादा अटैच्ड हो, इसलिए ऑथर का या जा, जाने से पहले वो बोलती है कि मुझे आपको कोई एक गिफ्ट देना है।
तो गिफ्ट का बात सुनते ही ऑथर समझ जाते हैं कि कौन सा गिफ्ट वो देना चाहती है। बोला गया है कि one evening I had told her through Daniel that I was heading towards Mount Kailash to complete the kora. अब यहाँ पे राज खुल गया, ये लोग कहाँ जा रहे हैं? ये लोग माउंट कैलाश जा रहे हैं, ठीक है। अभी हमें पता चला है कौन कौन जा रहे हैं इस जर्नी में। एक तो ऑथर है नरेटर, उसके साथ साथ ये डैनियल भी जा रहे हैं, ठीक है। लैमो तो नहीं जा रही है क्योंकि लैमो गई है गिफ्ट लाने, वो ऑथर को दे देगी ये गिफ्ट। तो बोल रहे हैं कि एक इवनिंग को क्या हुआ था कि ऑथर यानी नरेटर ने डैनियल के जरिए लैमो से बुलवाया था कि ये हमारे ऑथर कहाँ जा रहे हैं, माउंट कैलाश जा रहे हैं, और वो भी क्या करने, कोरा कंप्लीट करने। माउंट कैलाश ऐसा है तो इसका चारों तरफ चक्कर लगाने को, ठीक है, क्या बोलते हैं, कोरा बोलते हैं। कोरा तो, और इसको मतलब कोरा मतलब चारों तरफ चक्कर लगाना, और इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, सरकम एम्बुलेट, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए अब आपको डाउट हो रहा होगा कि माउंट कैलाश है कहाँ, ये तिब्बत का है। एक बार मैप में देख लेते हैं, ठीक है, गूगल मैप खोलते हैं। गूगल मैप हमने खोला और यहाँ पे हम सर्च कर देते हैं माउंट कैलाश। पहले से सर्च कर रखे हैं, ये रहा। तो ये मैप में आपको कुछ इधर दिखेगा। पहले इंडिया को समझिए, देखिए ये तो इंडिया का बाउंड्री दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे नेपाल है, यहाँ पे भूटान है, तो इस पार्ट को हम तो चाइना बोलते हैं, ठीक है। तो ये पार्ट जो है यहाँ पे ये तिब्बत कहलाता है, ठीक है। तो यहीं पे हमारा जो है माउंट कैलाश, उत्तराखंड के काफ़ी करीब, नेपाल के भी काफ़ी करीब, ठीक है, माउंट कैलाश है। अगर आप कुछ पिक्चर देखना चाहें तो ये देखिए, इस में इस पर क्लिक करते हैं, ये रहा, ये माउंट कैलाश पर्वत का पिक्चर है, अच्छा है काफ़ी, ठीक है। और भी कुछ कुछ पिक्चर्स हैं यहाँ पे, ये देखिए काफ़ी सुंदर है। तो यहीं पे ऑथर जा रहे हैं कोरा कंप्लीट करने के लिए, समझे, कोरा, ये वर्ड को याद रखेंगे। चलिए वापस आते हैं टेक्स्ट पे, आगे बढ़ते हैं। And she had said that I ought to get some warmer clothes. और लैमो ने कहा था कि चूँकि मैं माउंट कैलाश जा रहा हूँ कोरा कंप्लीट करने, तो मुझे क्या ले जाना चाहिए, कुछ गर्म कपड़े लेके जाने चाहिए, ठीक है, क्योंकि काफ़ी हाइट पे है ये, काफ़ी ज़्यादा ठंड होता है वहाँ पे। और आप देख रहे थे पिक्चर में कि जो वाइट वाइट पार्ट था वो बर्फ़ जमा हुआ था उस पर। तो लैमो क्या करती है, आफ्टर डकिंग बैक, मतलब झुक के अपने टेंट के अंदर जाती है और फिर बाहर निकलती है अपने हाथों में लिए हुए long sleeved sheep skin coat, लंबे बाहों वाला शीप स्किन कोट वो हाथ में लेके आती है जो वहाँ के सभी लोग पहनते थे, तिब्बतन लोग, ठीक है।
शैतान एक और नया कैरेक्टर आ गया, ठीक है। शैतान sized me up, sized me up मतलब वो मुझे देखता है और जज करता है कि मुझे कितना साइज फिट आएगा। As we clambered into his car, clambered मतलब क्लाइंब विद डिफिकल्टी। वो मुझे देखता है पहले अच्छे से और, और फिर हम लोग काफ़ी मुश्किल से उसके कार में चढ़ते हैं। आ यस ही डिक्लेयर्ड ड्रोगबा सर, और फिर वो ऑथर को देख के बोलता है कि हाँ बिल्कुल ठीक है ड्रोगबा सर। ड्रोगबा मतलब आप ये शिप स्किन कोट पहन के एकदम वहाँ के तिब्बतन लोगों की तरह दिख रहे हैं। ड्रोगबा का मीनिंग हम यहाँ पे भी लिख रखे हैं, ये रहा नोमैडिक पीपल, मतलब वहाँ के जो लोकल लोग थे नोमैड्स लोग, नोमैड्स समझते हैं ऐसे लोग जिनका वो जो वहाँ पे परमानेंटली नहीं रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, जहाँ पे उन्हें खाना कुछ दिन के लिए मिलता है वहाँ पे वो टेंट लगा के रह लेते हैं, फिर आगे बढ़ जाते हैं खाने की तलाश में, ठीक है। तो वैसे ही ये भी दिख रहे थे ये शीप स्किन कोट पहनकर, समझे। तो खैर अभी तक हमने क्या क्या चीज़ समझा है। हमारे जो ऑथर है वो अभी राबू से रवाना दे रहे हैं, कहाँ जाना है उन्हें, माउंट कैलाश जाना है कोरा कंप्लीट करने के लिए। लैमो को ये बात का पता चलता है तो वो क्या करती है, वो हमारे ऑथर को long sleeve sheep skin coats ला के देती है, ठीक है, as a farewell present. Clear है यहाँ तक। डैनियल एक और कैरेक्टर है जो कि ऑथर के साथ जा रहा है, ठीक है। और ये जो सेतन है ये एक ड्राइवर है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। ये इन, इन्हें लेके जा रहा है वहाँ पे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। We took a shortcut to get off the Changtang. ये जो रीजन है इस रीजन का नाम था चैंगटैंग, ठीक है, उसमें राबू था। तो इस चैंगटैंग से निकलने के लिए हमने एक शॉर्टकट रास्ता अपनाया। Tsetan knew route that would take us south west almost directly towards Mount Kailash. Tsetan जो कि ड्राइवर था उसे एक ऐसा रास्ता पता था जो कि साउथ वेस्ट की तरफ जा रहा था और ये डायरेक्टली हमें माउंट कैलाश तक पहुंचा देगा, ठीक है। It involve crossing several fairly high mountain passes he said. लेकिन इस शॉर्टकट रास्ते में काफ़ी ऊंचे ऊंचे माउंटेन पासेस को कवर करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन शैतान ने यह अश्योर किया था कि कोई दिक्कत नहीं होगा सर, अगर कोई स्नो नहीं हुआ, कोई बर्फ़ नहीं मिला हमें, तो हम ये रास्ता इजीली कवर कर लेंगे। तो इस पर हमारे ऑथर पूछते हैं कि बर्फ़ होने का कितना चांस है इस रास्ते में, तो शैतान इसका रिप्लाई देता है पता नहीं सर, जब तक हम वहाँ पहुँचेंगे नहीं ये बताना मुश्किल है। फिर from the gently rolling hills of Rabu the shortcut took us across vast open plains with nothing in them except a few gazelles. Rabu का सीन कुछ कैसा था, जेंटली रोलिंग हिल्स, ऐसे ऐसे हिल्स थे, ठीक है, ऐसा लग रहा था कि एक के ऊपर एक रोल कर रहे हैं। तो इस रास्ते से जब वो निकले, शॉर्टकट से होते हुए जब जा रहे थे, तब अब वो कैसा जगह पे आ चुके हैं, अब ये प्लेन एरिया पे आ चुके हैं, ठीक है। उस प्लेन एरिया पे कुछ भी नहीं है, खाली मैदान है, ठीक है, एक्सेप्ट अ फ्यू गजील्स, कुछ गजील्स है वहाँ पे, ठीक है। ये रहा, यहाँ पे भी देखिए माउंट कैलाश का स्केच दिया हुआ है। ये जो वाइट वाइट आप देख रहे हैं ये सब क्या है, बर्फ है, स्नो है।
That would, that मतलब जो गजील्स थे, would look up from nibbling the arid pastures. वो गजील्स क्या कर रहे होते थे, वो निबलिंग मतलब धीरे धीरे खा रहे थे, अपने सूखे हुए जो चारे थे उसको खा रहे थे। And frown before bounding away into the void. और जैसे ही ये गजील्स देखते थे कि कोई गाड़ी में बैठ के आ रहा है, वो खाते खाते अपना सिर उठा के देखते थे और फिर फ्राउन करते थे, ठीक है, और फिर वहाँ से बहुत ही तेज़ी से गायब हो जाते थे इनटू द वॉइड। वॉइड मतलब एम्प्टी स्पेस, वो तो खाली मैदान था, उस मैदान में दौड़ के कहीं भाग जाते थे, ठीक है। Further on where the plains became more stony than grassy, a great herd of wild ass came into view. फिर और हम आगे बढ़े तो हमें uh, जो प्लेन्स था वो कैसा दिखने लगा, ज़्यादा पथरीला दिखने लगा। पहले प्लेन्स जो था वो ग्रासी था जहाँ पे ये गजील्स चर रहे थे, ठीक है। अब ये प्लेन्स काफ़ी पथरीला हो गया, तब हमें वहाँ पे देखने को मिला एक झुंड, जंगली गधों का झुंड, ठीक है, वाइल्ड एस झुंड। ये सब याद रखिएगा कौन सा कौन सा एनिमल रास्ते में देखने को मिलता है। पहले गजील्स था, अभी वाइल्ड एस देखने को मिला, ठीक है। सेतन जो कि ड्राइवर है वो बताता है कि sorry Tsetan told us we were approaching them long before they appeared. Tsetan ने हमें ये बात पहले ही बता दिया था कि हम लोग वाइल्ड एस को अब देखने वाले हैं, हमारे नज़र में वाइल्ड एस आने वाला है, और हमें दिख भी गया, ठीक है। Kang he said pointing towards a far off pall of dust. तो बहुत ही दूर उसे क्या दिखता है, धूल का बहुत डस्ट पार्टिकल्स दिखता है, ठीक है। तो वो डस्ट को देख के बोलता है कैंग। कैंग एक तिब्बतन वर्ड है, इसका मीनिंग होता है वाइल्ड एस, ठीक है, मतलब कि वो देखो जंगली गधे, ठीक है। When we drew near, जब हम उस धूल के पास पहुंचे तो हमें देखने को मिला कि ये जो झुंड है जंगली गधों का वो गैलोपिंग एंड मासेस, सब एक साथ कूद कूद के जा रहे थे, ठीक है। Wheeling and turning in tight formation as if they were practicing manoeuvre on some pre determined course. वो सब लोग ऐसे दौड़ते हुए जा रहे थे, काफ़ी स्किलफुल तरीके से जा रहे थे, मानो वो लोग कोई प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है। Plumes of dust billowed into the crisp clean air. Billowed का मतलब होता है स्प्रेड। ये मैन्यूवर जो है इसका मीनिंग था मूव इन स्किलफुल वे, ठीक है। तो जैसे ही वो लोग ये जंगली गधे दौड़ दौड़ के जा रहे थे तो वो काफ़ी क्लीन एयर था, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा धूल उड़ जा रहा था, धूल स्प्रेड हो जा रहा था। क्लियर है यहाँ तक? फिर आगे देखिए, रास्ते में अभी तक इन्हें गजील्स दिखा है, वाइल्ड एस दिखा है। अब आगे देखते हैं क्या क्या दिखता है। तो as hills started to push up once more, अभी वो जो प्लेन एरिया था वो पथरीला हो गया था, पहले ग्रासी था, यहाँ तक क्लियर था। अब ये प्लेन एरिया से फिर से हिल्स अपियर होना स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। Once more from the rocky wilderness, वो जो पथरीला जगह था वहाँ से अब हिल्स स्टार्ट हो गया। तो हमें क्या देखने को मिलता है, वी पास्ड सॉलिटरी मतलब alone Drokpas tending their flocks. हमें क्या देखने को मिलता है, ड्रोकबास देखने को मिलते हैं। ड्रोकबास नोमैटिक पीपल होते हैं जो अलग अलग टेंट लगा के रहते हैं, ठीक है। तो ये ड्रोकबास झुंड में नहीं थे, सॉलिटरी अकेले थे, ठीक है।
कभी मेन दिखते थे, कभी वुमेन दिखते थे, और ये लोग काफ़ी अच्छे तरीके से वेल रैप्ड, मानो इनको अच्छे से पैक कर दिया गया हो, वही सीप स्किन कोट पहने हुए होंगे, और ये लोग हमें देखते थे कार में, ठीक है। Occasionally waving us as we pass, और कभी कभी कोई हाथ पे हिला के बाय बोलता था, ठीक है। When the track took us close to their animals, the sheep would take evasive action, veering away from the speeding vehicle. जब हमारा रास्ता जब उनके एनिमल्स के करीब जाता था, मतलब जब हम उनके एनिमल्स के करीब जाते थे तो उनके पास शीप हुआ करते थे, तो ये शीप इवेसिव एक्शन, भागने का कोशिश करते थे, ठीक है। जैसे ही वो स्पीडिंग व्हीकल को देखते थे वो जल्दी से कहीं भागते थे, ठीक है। चलिए, We passed nomads' dark tents pitched in splendid isolation, usually with a huge black dog, a Tibetan mastiff, standing guard. तो हम नोमैड्स के डार्क टेंट्स से होते हुए गुजर रहे थे, ठीक है। और ये जो टेंट्स लगाए गए थे इन स्प्लेंडिड आइसोलेशन, मतलब ये काफ़ी बड़ा मैदान है मान लीजिए, तो यहाँ पे एक टेंट मिलेगा, यहाँ पे एक टेंट, काफ़ी दूर दूर ये लगे हुए थे, अलग अलग थे, ठीक है। और लगभग सभी टेंट के बाहर हमें क्या देखने को मिलता था, अ ह्यूज ब्लैक डॉग, बहुत ही बड़ा काला कुत्ता जिसको टिबेटन मास्टिफ कहते हैं। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे कुत्ते देखने को मिलते थे, एक गार्ड के रूप में वो खड़े रहते थे, ठीक है। These beast, ये तिब्बतन मास्टिफ को, ये कुत्ते को बीस्ट कहा गया है, मतलब ये लोग काफ़ी डेंजरस है, ठीक है। Would cock their great big heads when they became aware of our approach. Cock their great big heads, उनके सिर काफ़ी बड़ा बड़ा होता था, तो जैसे ही वो उनको पता चलता था कि कोई आ रहा है, ठीक है, गाड़ी आ रहा है, कोई आदमी आ रहा है, तो वो लोग अपने सिर को उठा के, ठीक है, देखते थे। And fix us in their sights, और वो अपने नज़र में हमें बिठा लेते थे कि हम कहाँ जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, ठीक है। As we continue to draw closer, जैसे जैसे हम करीब पहुँचते थे, they would explode into action, वो लोग ये इस एक्शन में आ जाते थे। क्या करते थे, स्पीडिंग डायरेक्टली टुवर्ड्स अस। मान लीजिए यहाँ से गाड़ी आ रहा है, इस दिशा में गाड़ी आ रहा है, तो ये कुत्ते भी इसी डायरेक्शन में आते थे, ठीक है, कोई डर नहीं इनके इनके मन में। Like a bullet from a gun, ठीक है, गोली की तरह, एंड नियरली एज फास्ट, और उतना ही फास्ट तरीके से हमारी गाड़ी की तरफ आते थे। This shaggy monsters, तो आप पिक्चर में देखे ही थे टिबेटन मास्टिफ को, उनका काफ़ी शैगी अपीयरेंस है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बाल है उनके शरीर पे। Blacker than the darkest night, सबसे अंधकार रात से भी अंधकार इनका, ब्लैक उनका कलर होता है, ठीक है। तो अक्सर इनके गलों में एक ब्राइट रेड कॉलर्स हुआ करते थे, ठीक है। तो ऐसे कुत्ते bark ferociously furiously with massive jaws, तो ये जब भौंकते थे इनके बड़े बड़े जबड़े से तो काफ़ी खतरनाक आवाज़ निकलता था, ठीक है। They were completely fearless of our vehicle, ये टिबेटन मास्टिफ को हमारे गाड़ी से तो एकदम ही डर नहीं लगता था। Shooting straight into our path, वो ठीक हमारे रास्ते के बीचों बीच आते थे, causing Shaitan to brake and swerve. तो एकदम रास्ते के बीचों बीच आ जाएंगे ये कुत्ते, जिस वजह से हमारे जो ड्राइवर थे उनको ब्रेक लगाना पड़ता था और स्वर्व करना पड़ता था, यानी शार्प टर्न लेना पड़ता था, ठीक है।
The dog would make chase for hundred metres or so before easing off और वो कुत्ते हमें सौ मीटर तक पीछा करते थे, सोचिए इतना दूर तक भी पीछा नहीं छोड़ते थे, उसके बाद वो गिव अप कर देते थे। जब वो देख लेते थे कि हम उनके प्रॉपर्टी वाले एरिया से बाहर चले गए हैं, तब ये डॉग्स चेस करना छोड़ देते थे, ठीक है। It wasn't difficult to understand why ferocious Tibetan mastiff became popular in China's imperial court as hunting dogs. और ये समझना भी उतना मुश्किल नहीं है कि पहले क्या था, एंशिएंट टाइम्स में चाइना का जो इंपीरियल कोर्ट था, यहाँ पे टिबेटन मैस्टिफ को ही इसी टाइप के कुत्ते को यूज़ किया जाता था एज हंटिंग डॉग्स, ठीक है। और ये हंटिंग डॉग्स को लाया जाता था along the Silk Road in ancient times as a tribute from Tibet, ठीक है। मतलब इसी Silk Road के जरिए इन टिबेटन मस्टिफ को चाइना के इंपीरियल कोर्ट में लाया जाता था और इनका इस्तेमाल किया जाता था एज हंटिंग डॉग्स, ठीक है। Silk Road मालूम होगा, उम्मीद करते हैं आपको, ये जो वर्ल्ड का, ये मान लीजिए पूरा वर्ल्ड है तो इसका ईस्ट और वेस्ट को कनेक्ट करता था, ठीक है। एशिया हो गया और यूरोप हो गया, इन दोनों कॉन्टिनेंट को कनेक्ट करता था। और ये रास्ता कई जगह से होकर गुजरता था, सेंट्रल एशिया, मिडल ईस्ट, हर जगह से, ठीक है। By now we could see snow capped mountains gathering on the horizon. अब हमें दिखना स्टार्ट हो गया था स्नो कैप्ड माउंटेन्स, ठीक है, मतलब ऐसा माउंटेन जिसका टॉप में बर्फ जमा हुआ था। We entered a valley, हम एक वैली में एंटर करते हैं, where the river was white and mostly clogged with ice. उस वैली में एक नदी था, वो नदी काफ़ी चौड़ा था और ज़्यादातर पार्ट आइस से कवर था, ठीक है। Brilliant white and glinting in the sunshine, और वो धूप में ये आइस काफ़ी चमक रहा था, ठीक है। The trail hugged its bank, uh, twisting with the meanders as we gradually gained height and valley sides closed in. बोलने का मतलब है, uh, मान लीजिए इधर इधर नदी होता है, ठीक है, और नदी के बगल में ही रास्ता होता है, ये रास्ता है, ठीक है। तो जैसे जैसे नदी यहाँ पे मुड़ रहा है ऐसे ऐसे करके, वैसे ये रास्ता भी ऐसे ऐसे करके मुड़ रहा है, समझ रहे हैं, ये नदी है। तो नदी का इस टर्न को क्या बोलते हैं, मिएंडर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है द ट्रेल, ट्रायल मतलब ये जो रोड है, रोड को ट्रायल कर रहे हैं, हग्ड इट्स बैंक, उस बैंक को हग किए हुए था, चिपके हुए था किनारे को, नदी के किनारे को, ट्विस्टिंग विद द मिएंडर, जहाँ पे मिएंडर था तो ये ट्रायल भी वहाँ पे ट्विस्ट करता था, बेंड होता था, ठीक है। As we gradually gained height, और हम लोग इस रास्ते के जरिए हाइट चढ़ान था, ठीक है, हाइट पे चढ़े जा रहे थे। And valley sides close in, और ये वैली लगभग बंद हो रहा था। फिर आगे देखिए, द टर्न्स बिकेम शार्पर, और जो टर्न्स मिल रहे थे हमें, रास्ता का जो मुड़ाव है वो और भी ज़्यादा शार्पर था। पहले तो लंबा टर्न मिलता था, अब कुछ ही टर्न में इतना दूर ऐसा टर्न, अब टर्न थोड़ा ज़्यादा हो रहा था, ठीक है। एंड द राइड बम्पियर, और रास्ते में काफ़ी पत्थर थे, मतलब ऊंचा नीचा रास्ता था। Tsetan now in third gear, Tsetan ने गाड़ी का गियर रिड्यूस कर दिया, तीसरा गियर, ठीक है। जब हाइट हाइट चढ़ते हैं तो गियर रिड्यूस कर देते हैं। As we continue to climb, the track moved away from the icy river, labouring through steeper slopes that sported big rocks doped with patches of bright orange lichen.
अब ये जो रास्ता था moved away from the icy river, river से अलग हो गया, ठीक है। लेबरिंग थ्रू स्टीपर स्लोप, अब ये और भी ज़्यादा स्टीपर और भी ज़्यादा खड़ा स्लोप पे चल रहा था। दैट स्पोर्टेड बिग रॉक्स, और रास्ते पे काफ़ी बड़े बड़े पत्थर थे, और इस पत, ये पत्थर जो थे डॉक्ड विथ, मतलब covered with patches of bright orange lichen, orange colour का लाइकन इस पत्थरों पर लगा हुआ था। तो ऐसे रास्तों से ये लोग जा रहे थे, ठीक है। आ, ये जो आप हैं ब्राइट ऑरेंज लाइकन, या पिक्चर में देख सकते हैं, इसको बोल रहे हैं। Beneath the rocks hunks of snow clung on in the near permanent shade, और इस रॉक्स के नीचे जो बर्फ थे, स्नो थे, वो जमे हुए थे, और नियर परमानेंट शेड, यहाँ पे कभी धूप नहीं पहुँचता था, ऐसा इलाका था ये। I felt the pressure building up in my ears, held my nose, snorted and cleared them. Author feel करते हैं कि उनको, उनके कानों में प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। जब आप हाइट चढ़ेंगे तो आपका कान पे प्रेशर बिल्डअप होता है, तब वो क्या करते हैं, अपने नाक को छिड़क लेते हैं, नाक झाड़ते हैं, और इससे क्या होता है कि उनका कान खुल जाता है वापस। एक तरीका होता है, ठीक है। We struggle round another tight bend, फिर एक और टाइट बेंड आता है, काफ़ी शार्प टर्न आता है, वहाँ पे शैतान गाड़ी को रोक देता है, ठीक है। He had opened his door and jumped out of his seat before I realized what was going on. इससे पहले कि हम समझ पाते कि क्या चल रहा है, शैतान क्या किया, गाड़ी को, गाड़ी का दरवाज़ा खोल के नीचे उतर गया। डैनियल बोलता है स्नो, ठीक है, and as he too exited from the the vehicle. Daniel बोलता है स्नो, और इतना बोल के वो भी गाड़ी से उतर जाता है, और जैसे ही दरवाज़ा खुलता है वैसे ही काफ़ी ठंडी ठंडी हवाएं गाड़ी के अंदर आ जाती है। अ स्वेत, स्वेत का मतलब होता है a long narrow stripe of something, ठीक है, लंबा पट्टी जैसा। A swathe of the white stuff lay across the track in front of us. तो रास्ते में क्या दिख रहा था, वे वाइट स्टफ, ये जो स्नो है वो दिख रहा था, ठीक है, स्नो का लंबा पट्टी वो दिख रहा था रास्ते पे। Stretching for maybe fifteen metres before it petered out and dirt trail reappeared. और ये बर्फ़ कहाँ तक फैला हुआ था, पन-, पंद्रह मीटर्स तक फैला हुआ था। उसके बाद ये बर्फ़ पीटर्ड आउट हो गया, मतलब ख़त्म हो गया, केम टू एन एंड, और फिर से वापस जो धूल वाला रास्ता था वो वापस दिख रहा था हमें, मतलब पंद्रह मीटर रास्ते में बर्फ़ था, ठीक है। The snow continued on either side of us, और हमारे दोनों साइड ये रास्ता है, इस साइड भी स्नो, इस साइड भी snow. Smoothing the abrupt bank on the upslope side, और इससे क्या हो गया कि जो किनारा था, ठीक है, वो पहले तो बम्पियर था, उबड़ खाबड़ था पत्थर की वजह से, अब यहाँ पे चूंकि स्नो जमा हुआ है तो ये काफ़ी स्मूथ बन चुका है ये रास्ता, ठीक है। The bank was too steep for our vehicle to scale, और किनारा काफ़ी खड़ा था, चढ़ा था, चढ़ान था, तो हमारा गाड़ी उस पर नहीं चढ़ पाता। So there was no way round the snow patch, तो ऐसा नहीं था कि हम ये स्नो पैच से बच के ज-, मतलब देखिए सीन कुछ ऐसा है, ये रास्ता है तो इसमें ऐसे बीच में स्नो पैच था, ठीक है, तो हम चाहते, चाहते तो इधर से या फिर इधर से जा सकते थे, लेकिन ऐसा ऑप्शन नहीं मिल पा रहा था, हमें इस स्नो से होके ही गुजरना पड़ता। फिर आगे देखिए, I joined Daniel as Tsetan stepped on to the encrusted snow and began to slither and slide forward, stamping his foot from time to time to ascertain how sturdy it was. तभी ऑथर भी गाड़ी से उतर जाते हैं और डैनियल को ज्वाइन कर लेते हैं। शैतान क्या कर रहा होता है, वो स्लिथर एंड स्लाइड फॉरवर्ड, पिछल पुछल के आगे जा रहा है, ठीक है। और जैसे जैसे वो आगे जाता है पैदल ही जा रहा है, ठीक है, गाड़ी अभी रुका हुआ है, तीनों लोग अभी गाड़ी से बाहर है। Stamping his foot from time to time, Tsetan अपने पैरों से आ, उस बर्फ़ पे पटक रहा है ताकि ये पता करने के लिए कि वो बर्फ़ कितना मजबूत है, ठीक है। I looked at my wrist watch, author अपने घड़ी में देखते हैं और हाइट पता चलता है कि वो लोग अभी पाँच हज़ार दो सौ, दो सौ दस मीटर ऊंचाई पे है अबव सी लेवल, ठीक है, काफ़ी हाइट होता है ये। The snow didn't look too deep to me but the danger wasn't its depth, Daniel said. Daniel बोलता है कि स्नो उतना मोटा तो नहीं है जो रास्ता पे ये स्नो पड़ा हुआ है, लेकिन गहराई, जो खतरा है वो उसके गहराई से नहीं है, खतरा किससे है, इट्स आइसी टॉप लेयर से है, ऊपर के लेयर से खतरा है। क्यों? क्योंकि अगर ये स्नो स्लिप कर, अगर हम इस स्नो पे स्लिप कर गए, हमारा गाड़ी अगर पिछल गया तो ये गाड़ी जो है पलट भी सकता है, ही सजेस्टेड। तो शैतान क्या करता है, एक मुट्ठी भर डर्ट, मिट्टी लाता है और उसको उस फ्रोजन सरफेस, उस बर्फ पे बिखेर देता है मिट्टी, ठीक है, ताकि जो स्लिपरी है वो कम हो पाए, ठीक है। वी बोथ पिच्ड इन, हम दोनों ने भी इसका, इस काम में उसका हेल्प किया। And when the snow was spread with soil, जब वो स्नो मिट्टी से भर गया था, Daniel and I stayed out of the vehicle, vehicle Daniel और मैं व्हीकल गाड़ी के बाहर ही रहे। क्यों? क्योंकि गाड़ी पे ज़्यादा लोड ना हो, गाड़ी थोड़ा हल्का रहेगा और वो बर्फ, बर्फ़ को ईजिली क्रॉस कर लेगा। He backed up and drove towards the dirty snow. तो शैतान क्या करता है, उस स्नो के, स्नो पे जिसपे बालू बिखरा हुआ था उस स्नो के ऊपर से गाड़ी को निकालता है। Eased the car onto its icy surface and slowly drove its length without apparent difficulty, और बिना किसी मुश्किल के उस बर्फ़ के लेयर को कवर कर लेता है, ठीक है। बर्फ़ कितना दूर तक फैला हुआ था, तो पंद्रह मीटर, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए, तो यहाँ से हमें ये सब चीज़ देख के पता चल रहा है कि ये जो शैतान है, जो ड्राइवर है, काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड है। यहाँ का, यहाँ पे इसको लोकल चीज़ों के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी है, कोई नौसिखुआ ड्राइवर नहीं है ये, ठीक है। चलिए, स्किलफुल ड्राइवर है। Ten minutes later we stop at another blockage. दस मिनट चले ही थे गाड़ी में बैठ के कि फिर एक और ब्लॉकेज आ गया रास्ता में। शैतान बोलता है कि नॉट गुड सर, बोलता है कि अच्छा नहीं है ये। As he jumped out again to survey the scene, फिर से वो शैतान गाड़ी से नीचे उतरता है और देखता है कि क्या मामला है। This time he decided to try and drive round the snow. इस बार भी रास्ते में उन्हें बर्फ़ भी मिलता है, लेकिन इस बार शैतान डिसाइड करता है कि बिना बालू बिखरे ही इसके ऊपर से गुजर जाएंगे, ठीक है, इसके ऊपर राइड करके देखते हैं।
The slope was steep, काफ़ी खड़ा चढ़ान था, and studded with major rocks, और बीच में बड़े बड़े पत्थर भी थे। But somehow Shaitan negotiated them, his four wheel drive vehicle lurching from one obstacle to the next. तो एक एक करके जो ऑब्स्टेकल था वो उसको कवर किया अपने चार व्हील, चार चक्कों वाले गाड़ी से, ठीक है। शैतान ने इस बार बिना बालू बिखरे ही, सॉइल बिखरे ही उस स्नो को कवर कर लिया, समझ रहे। In so doing he cut off one of the hair pin bends, और यही करते वक्त एक हेयर पिन बेंड था। हेयर पिन बेंड आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, हेयर पिन की तरह जितना जब शार्प बेंड है वैसा ही बेंड वो वाला वो रास्ता था, उसको भी वो कवर कर लेता है। Regaining the trail further up where the snow had not drifted, और फिर से हमें वही रास्ता मिल जाता है जहाँ पे स्नो नहीं आया हुआ था, ठीक है। चलिए, I checked my watch again as we continue to climb in the bright sunshine. Author हमारे फिर से अपने घड़ी को देखते हैं और घड़ी में हाइट को चेक करते हैं। पता चलता है कि हाइट अभी कितना था, 5400 मीटर। पहले हाइट कितना था, 5210 मीटर। हाइट और भी बढ़ते जा रहा है, ठीक है। And my head began to throb horribly. अब ऑथर का जो सिर है वो काफ़ी तेज़ी से दुखना स्टार्ट हो जाता है। I took gulps from my water bottle. Author पानी पीते हैं, जो कि माना जाता है हेल्प करता है रैपिड एक्स एसेंट में, ठीक है। जब आप चढ़ाई कर रहे होते हैं तो पानी पीते हैं तो राहत मिलता है उससे। तो यही सोच का ऑथर भी पानी पीते हैं ताकि उनका जो थ्रॉबिंग है वो कम जाए। देखते कमता है कि नहीं। We finally reach the top of the pass at 5515 metres. फिर उस माउंटेन पास के एकदम टॉप में पहुंच गए, ठीक है। और अब हाइट हो गया था 5515, ये हाईएस्ट हाइट था वहाँ पे। It was marked by a large cairn of rocks festooned with white silk scarves and ragged prayer flags. वहाँ पे उस टॉप पे पहुँचने के बाद क्या देखने को मिला, एक लार्ज केर्न ऑफ रॉक्स देखने को मिला, यानी पाइल ऑफ स्टोन्स जिसको ह्यूमंस ने बनाया था, ठीक है, एक स्टोन के ऊपर एक स्टोन रख रख के। और उस स्ट्रक्चर को डेकोरेट किया गया था वाइट सिल्क कपड़ों से, ठीक है, लंबे लंबे पट्टियों से, एंड रैग्ड मतलब फटे चीटे पुराने प्रेयर फ्लैग्स वहाँ पर दिख रहे थे, ठीक है। We all took a turn around the cairn in a clockwise direction as if there is, as is the tradition, and Shaitan checked the tires on his vehicle. तो हमने, हमने मतलब हमारे ऑथर और डैनियल ने क्या किया, उस कैन का चक्कर लगाया, ठीक है, जैसा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाया, जैसा कि वहाँ पे ट्रेडिशन था, ठीक है, घड़ी की दिशा में। Shaitan check the tyres on his vehicle, और तब तक शैतान क्या किया, अपने व्हीकल्स का टायर चेक कर रहा था, समझे। He stopped at the petrol tank, Shaitan अपने पेट्रोल टैंक की वहाँ पर रुकता है, and partially unscrewed the top, और इस पेट्रोल टैंक का जो ढक्कन है उसको थोड़ा खोलता है, थोड़ा ही खोलता है partially, which emitted a loud hiss, जैसे ही खोलता है वैसे ही तुरंत एक बहुत ही तेज हिसिंग साउंड आता है वहाँ से।
The lower atmospheric pressure was allowing the fuel to expand, क्योंकि हाइट पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम था तो वहाँ पे उस वजह से ये जो फ्यूल था वो एक्सपेंड कर रहा था और उसी वजह से हिसिंग साउंड आया था। It sounded dangerous to me. Author बोलते हैं कि मुझे तो ये खतरनाक लगा ये साउंड। शैतान इस पे हंसते हुए बोलता है कि मे बी सर हो सकता है ये साउंड डेंजरस हो जाए, लेकिन यहाँ पे आप स्मोकिंग मत कीजिएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं ये लोग हाईएस्ट टॉप पे तो पहुँच गए थे, अब वहाँ से उतरना स्टार्ट करते हैं, अब ढलान है। तो my headache soon cleared as we career down the other side of the pass. उस पास के दूसरे साइड से जब ये करियर डाउन मतलब move very fast without control, जैसे ही वो गाड़ी नीचे धीरे धीरे उतर रहा है वैसे ही ऑथर का जो हेडेक है वो अब कमती कम होते जा रहा है, ठीक है। It was two o'clock by the time we stop for lunch. Lunch के लिए रुकते रुकते दो बज गया था। हमने लंच में क्या खाया, हॉट नूडल्स खाया एक आ, लंबे से कैनवस टेंट के अंदर, ठीक है। और ये कैनवस टेंट जो था, टेंट जो था वो पार्ट था एक वर्क कैंप का, वहाँ पे एक काम चल रहा था, erected beside a dry salt lake. जो सूखा हुआ सॉल्ट लेक था वहाँ पे कोई पानी नहीं था, ठीक है, सिर्फ नमक ही जमा हुआ था। उस लेक के किनारे, लेक का वहाँ पे कुछ काम चल रहा था और उसी काम के लिए एक टेंट लगाया गया था। तो उसी टेंट का अंदर, अंदर इन्होंने गरम गरम नूडल्स खाया, ठीक है। और ये जो पूरा प्लेटू था ना, ये पॉक मार्क्ड, मतलब थोड़े थोड़े देर पे आपको क्या देखने को मिल रहा था इस प्लेटू में, सॉल्ट फ्लैट देखने को मिल रहा था, ठीक है। ये सॉल्ट फ्लैट्स क्या होता है, flat area of land covered with salt, समझ गए, एक समतल मैदान और इस मैदान में पूरा सॉल्ट ही सॉल्ट बिखरा हुआ है। एंड ब्रैक ब्रैकिश मतलब सॉल्टी लेक्स, और जहाँ पे लेक्स है जिसमें पानी भी है वो पानी काफ़ी नमकीन है, ब्रैकिश है, ठीक है। तो ये प्लेटू में हर जगह ये सॉल्ट फ्लैट और ब्रैकिश लेक्स ये सब देखने मिलता था। और ये जो सॉल्ट फ्लैट्स हो गए, ब्रैकिश लेक्स हो गए, ये क्या है, वेस्टिजेस है, यानी रिमेन्स है of the Tethys ocean which border Tibet before the great continental collision that lifted it skyward. अगर आपने क्लास इलेवन में ज्योग्राफी लिया होगा तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि पहले क्या था कि जो ऊपर वाला कॉन्टिनेंट, नीचे वाला कॉन्टिनेंट, इंडिया नीचे था, ठीक है, अर्थ के साउदर्न हेमिस्फीयर पे था। तो क्या हुआ कि ग्रेट कॉन्टिनेंटल कॉलिजन हुआ, दो कॉन्टिनेंट आपस में टकराए, इंडिया जाके चाइना से टकराया, ठीक है, और वहाँ पे हिमालयस खड़ा हो गया। पहले क्या था, बीच में पानी था, उस पानी को बोलते थे तेथीस ओशन। तो उसी तेथीस ओशन का ये रिमेन्स है, ठीक है, मतलब बचा हुआ पार्ट है जो अभी सॉल्ट फ्लैट्स और ब्रैकिश लेक्स हमें देखने को मिल रहा है। That lifted it skyward, और यही कोलिजन का वजह से ये हिमालयस पूरा ऊपर की तरफ उठ गया। This one was a hive of activity, men with pickaxes and shovels trudging back and forth in their long sheepskin coats and salt encrusted boots. और ये जो ड्राई सॉल्ट लेक था, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी चल रहा चल रहा था, ठीक है। जो पुरुष थे वो पिक एक्सेस लिए हुए थे हाथ में, शोवल्स बेलचा लिए हुए थे हाथ में, ठीक है, और आगे पीछे चले जा रहे थे। और पहनावा कैसा था, तो लॉन्ग शीप स्किन कोट्स पहने हुए थे और जो बूट्स पहने थे उसमें काफ़ी ज़्यादा नमक लग चुका था, ठीक है, जम चुका था उस पर।
ऑल वोर सन ग्लासेस, सभी ने सन ग्लासेस पहन रखा था क्योंकि वहाँ पे जो सन था वो काफ़ी तेज़ी से चमक रहा था और नमक में काफ़ी लाइट मार रहा था, ठीक है। और as a steady stream of blue trucks emerge from the blindingly white lake laden with piles of salt. और बैकग्राउंड में देखने को मिल रहा था ब्लू कलर के जो ट्रक्स थे वो दिख रहे थे, ठीक है, और उनमें क्या लदा हुआ था, सॉल्ट लदा हुआ था। By late afternoon we had reach the small town of Hor. अब ऐसा करते करते ये ड्राई सॉल्ट लेक, मतलब यहाँ से लंच करने के बाद ये लोग अब कहाँ पहुँच गए हैं, होर पहुँच गए, ठीक है। Back on the main east west highway that followed the old trade route from Lhasa to Kashmir. और वापस जो, आ, जो मेन रूट था माउंट कैलाश जाने का, ठीक है, उसी हाईवे पे लोग वापस आ गए, ठीक है, शॉर्टकट ख़त्म हो गया यहाँ पे। और इस हाईवे का नाम क्या था, Lhasa to Kashmir. Daniel, who was returning to Lhasa, found a ride in a truck, so Tsetan and I bade him farewell outside a tyre repair shop. ये लोग टायर रिपेयर शॉप के आगे रुके हुए थे। डैनियल को कहाँ जाना था, डैनियल को लासा जाना था, ठीक है। तो डैनियल क्या करता है, एक ट्रक में लिफ्ट ले लेता है, ठीक है, और डैनियल चला जाता है यहाँ से। अब सिर्फ कौन बच गए हैं, शैतान ड्राइवर और मैं यानी नरेटर, ठीक है। हुआ क्या था कि हमारे गाड़ी में दो पंक्चर्स हो गया था काफ़ी जल्दी जल्दी उस सॉल्ट लेक में जाने के टाइम, ठीक है। और शैतान को इसका फिक्र था, इसलिए वो चाह रहा था कि जल्दी से जल्दी ये दोनों पंक्चर रिपेयर करा लिया जाए, क्योंकि अब कोई स्पेयर्स टायर नहीं बचा हुआ था, ठीक है। और इसके अलावा जो दूसरा टायर लगा हुआ था, वो दूसरा टायर भी काफ़ी घिस चुका था, इतना स्मूथ हो गया था कि ठीक मेरे मतलब छिले हुए सिर की तरह, ठीक है, उतना स्मूथ हो गया था। बस ये फनी वे है बोलने का। चलिए, तो दूसरा टायर पूरा घिस गया था, पंक्चर हो गया था, इसलिए ये लोग टायर रिपेयर शॉप के आके अपना टायर रिपेयर करवा रहे थे। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, अब अभी जो ये जगह पे रुके हुए उस जगह का नाम क्या है, होर। अब इस होर का फीचर बताया जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए लिखा है कि सबसे पहला कि होर एक काफ़ी ग्रीन सैड मिजरेबल प्लेस था, ठीक है, उदासी छाया हुआ था। किसी भी टाइप का यहाँ पे वेजिटेशन, पेड़ पौधे, जानवर नहीं देखने को मिल रहे थे, सिर्फ डस्ट, रॉक्स ये सब देखने को मिल रहे थे। Liberally scattered with years of accumulated refuse, और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कचरा भी फैला हुआ था। Which was unfortunate, और ये काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण था इतना ज़्यादा कचरा यहाँ पे देखना। क्यों? क्योंकि ये जो होर टाउन है, ये टाउन ठीक लेक मानसरोवर के बगल में है, तो ये लेक काफ़ी पवित्र माना जाता है, काफ़ी फेमस नामी लेक है ये, ठीक है। तो इसके किनारे एक इतना अच्छा टाउन है होर, और इसका इतना गंदगी देख के काफ़ी अनफॉर्चुनेट इसको बोला गया है, ठीक है। तिब और ये लेक मानसरोवर जो है ना, ये Tibet most venerated stretch of water है, तिब्बत का सबसे ज़्यादा डीपली रिस्पेक्टेड पानी का ये बॉडी है, ठीक है।
एंशिएंट हिंदू और बुद्धिस्ट कॉस्मोलॉजी बताते हैं कि जो मानसरोवर है ये सोर्स है चार ग्रेट इंडियन रिवर्स का, Indus, the Ganges, the Sutlej, the Brahmaputra, इन चार नदियों का सोर्स है ये लेक मानसरोवर, ठीक है। लेकिन जब एक्चुअली जब आप वहाँ पे जाके देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये लेक मानसरोवर से सिर्फ सतलज नदी ही निकलता है, बचा हुआ जो तीन नदी है इंडस, गंगेज और ब्रह्मपुत्र, ये तीनों नदी कहाँ से निकलते हैं? माउंट कैलाश के फ्लैंक से निकलते हैं। ये मान लीजिए माउंट कैलाश है तो इधर का जो स्नो है यही पिघल के इन तीनों नदी में पानी पहुंचाता है, ठीक है। वो बात यहाँ पे बोला गया है। लेक मानसरोवर से तो सिर्फ एक ही नदी निकलती है, तो वो है द सतलज, ठीक है। We were within striking distance of the great mountain and I was eager to forge ahead. और अब हम लोग काफ़ी करीब पहुंच गए थे, वेरी क्लोज हो गए थे इस ग्रेट माउंटेन के, माउंट कैलाश के, और मेरा उत्साह जो था और बढ़ते जा रहा था यहाँ पे जाने का, ठीक है। चलिए, but I had to wait, लेकिन मुझे इंतज़ार करना पड़ा। क्यों? देखिए, Shaitan told me, Shaitan told me to go and drink some tea in Hor's only cafe which like all the other buildings in town was constructed from badly painted concrete and had three broken windows. शैतान जो कि ड्राइवर है, उन्होंने नरेटर को कहा कि आप जाइए कुछ चाय पी लीजिए। कहाँ पे? ये जो होर टाउन है यहाँ पे एक ही कैफ़े था, इसी कैफ़े में जाके चाय पी लीजिए, ठीक है। और ये कैफ़े बाकी और बिल्डिंग्स की तरह इस टाउन में कैसा था, काफ़ी बुरी तरीके से पेंट किया गया था और इसमें जो तीन विंड विंडोज़ थे वो भी टूटे हुए थे, काफ़ी बेकार हालत था ये कैफ़े का। तो यहाँ पे जाके जो हमारे ऑथर है वो चाय पीते हैं। और होता क्या है कि इस कैफ़े का एक खिड़की से वन ऑफ देम क्या देखने को मिलता है, good view of the lake. वो मानसरोवर लेक का काफ़ी अच्छा व्यू मिलता है इस खिड़की से, ठीक है। तो चलो कुछ तो पॉजिटिव यहाँ पे मिला, ठीक है। तो help to compensate for this drought, मतलब ये जो इतना बेकार माहौल था उस बेकार माहौल में कुछ तो पॉजिटिव मिला, समझे। चलिए, और ड्रॉट मतलब होता है करंट ऑफ एयर भी, हवा ही, हवा भी, तो उस खिड़की से काफ़ी अच्छा हवा भी आ रहा था। फिर आगे लिखते हैं, I was served by a Chinese youth in military uniform who spread the grease around on my table with a filthy rag before bringing me a glass and a thermos of tea. इस कैफ़े का और भी बुराई किया गया है, बोला गया बोला गया कि उनको चाय कौन सर्व करने आता है, चाइनीज़ यूथ, चाइनीज़ आदमी आता है चाय सर्व करने। वो चाइनीज़ यूथ जो है एक मिलिट्री यूनिफॉर्म पहना हुआ होता है और जब वो टेबल में पोछा मारता है तो इतना गंदा कपड़ा से पोछा मारता है कि वो टेबल और भी ज़्यादा ग्रीज ऑयली हो जाता है, ठीक है। और पूरा तिलतिला करके फिर वहाँ पे एक ग्लास रख देता है और एक थर्मस रख देता है चाय का। Half an hour later, Shaitan relieved me from my solitary confinement and we drove past a lot more rocks and rubbish westwards out of town towards Mount Kailash.
तो चाय पीते पीते आधा घंटा बीत गया। अब शैतान आता है, ऑथर का अकेलापन दूर करता है, दोनों वाप-, वापस मिलते हैं और फिर गाड़ी में बैठ के कहाँ जाते हैं, और भी ज़्यादा रॉक्स और रबिश को क्रॉस करते हुए वो माउंट कैलाश की तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर देखिए अब ऑथर का जो एक्सपीरियंस रहा इस होर टाउन में वो कैसा रहा वो बताते हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा स्टार्क कॉन्ट्रास्ट देखने को मिला, क्योंकि वो जब जितना भी इनकाउंटर्स, जितना भी ट्रैवलर्स का जो बुक है वो पढ़े थे कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा मानसरोवर में, वो पढ़, वो पढ़ के जो उन्हें एक्सपीरियंस हुआ और यहाँ पे जो खुद आके उन्हें जो एक्सपीरियंस हुआ हॉर में वो एकदम ही अलग था। फॉर एग्जाम्पल इकाई कावागुची, ये एक जापानीज़ मॉन्क थे, ये 1900 में आए थे ये लेक मानसरोवर में, और यहाँ का पवित्रता देख के ये इतना ज़्यादा मूव हो गए थे, मतलब प्र-, प्रभावित हो गए थे कि इनके आंखों से आंसू निकल गया था, ठीक है। उसी तरीके से एक और थे, एक और स्वीडन, स्वीडिश आदमी थे, स-, अ, स्वेन हेडिन, ठीक है। ये कुछ ही साल पहले यहाँ पे आए थे, अ, इका, इकाई कावागाची के आने के कुछ साल बाद ही यहाँ पे आए हुए थे। The hallowed waters had a similar effect, ऐसा ही कुछ इफेक्ट, ये भी काफ़ी ज़्यादा प्र-, अ, मतलब इमोशनल हो गए थे यहाँ पे आने का बाद। Who wasn't prone to sentimental outburst, और ये स्वेन हेडिन का खास बात ये था कि उतना ज़्यादा सेंटिमेंटल आदमी नहीं थे ये, लेकिन तभी भी ये लेक मानसरोवर देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा सेंटिमेंटल हो गए थे और इनके आंखों से आंसू निकल गया था। तो ऐसा इतना पवित्र ये लेक को माना जाता है, लेकिन ऐसा कुछ एक्सपीरियंस हमारे ऑथर का नहीं हुआ इस होल प्लेस में, ठीक है। वही बात इस स्टैंजा में बताया गया है। आगे बढ़ जाइए। It was dark by the time we finally left again, and after 10:30 p.m. we drew up outside a guest house in Darchen for what turned out to be another troubled night. तो जब तक हम लोग चलते गए और रात हो गया, रात का साढ़े दस बज गया और हम लोगों ने एक गेस्ट हाउस के सामने गाड़ी को रोका। ये गेस्ट हाउस था डार्चेन में। अब ये प्लेस का नाम याद रखिएगा, डार्चेन पहुंच गए हैं लोग, ठीक है। और ये रात भी काफ़ी एक ट्रबल्ड नाइट होने वाला था। Kicking around in the open air rubbish dump that passed for the town of Hor had set off my cold once more. बोल रहे हैं कि जब ये होर टाउन को क्रॉस कर रहे थे, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कचरा था, धूल था, ठीक है। तो इस हवा का, इस कचरे धूल से ऑथर का जो कोल्ड था वो और भी ज़्यादा बढ़ गया था, ठीक है, और भी ज़्यादा सर्दी हो गया था। Though if truth be told it had never quite disappeared with my herbal tea. और अगर सच बोला जाए तो इनका सर्दी कभी गया ही नहीं था, सर्दी हमेशा ही से था और अब ये सर्दी और भी ज़्यादा तेज़ होते जा रहा था। One of my nostrils was blocked again, एक नाक बंद हो गया था इनका। And as I lay down to sleep, जैसे ये सोने जा रहे थे, इनको ये कन, मतलब कन्विंस ये नहीं हो रहे थे कि एक नाक से सिर्फ सांस लेके ये ज़िंदा रह पाएंगे कि नहीं, सिर्फ एक नाक से सांस लेंगे तो सफिशिएंट ऑक्सीजन मिलेगा कि नहीं, कि इनका दम घुट जाएगा, ऐसा इनको फील हो रहा था, ठीक है। My watch told me I was at 4760 metres. घड़ी देखते हैं तो हाइट पता चलता है 4760, पहले से तो कम है हाइट, ठीक है, ये ज़्यादा हाइट नहीं है राबू के मुकाबले। And there I had been gasping for oxygen several times every night, ठीक है।
तो बोल रहे हैं कि राबू में ही वो उनको रात में ऑक्सीजन के लिए काफ़ी छटपटाहट हुआ था इन्हें। I had grown accustomed to this nocturnal disturbances by now. अब ऑथर को आदत हो गया था रात को इतना परेशान होने का, लेकिन तभी भी दे स्टिल स्केयर्ड मी, उनसे काफ़ी डर लगता था कि रात को कहीं दम घुट के ये मर ना जाए, ठीक है। तो tired and hungry I started breathing through my mouth. तो काफ़ी थके हुए भी थे, भूखे भी थे, तो ऑथर क्या करते हैं, अपने मुंह से सांस लेना स्टार्ट कर देते हैं। After a while I switch to single nostril power which seemed to be admitting enough oxygen, but just as I was drifting off, I woke up abruptly. तो कुछ देर बाद एक ही नाक से सांस लेते लेते, मुंह से सांस लिए पहले, उसके बाद क्या किए, वो एक ही नाक से सांस लेना स्टार्ट कर दिए, क्योंकि उन्हें फील हो रहा था कि सफिशिएंट ऑक्सीजन आ रहा है एक नाक से ही, ठीक है। लेकिन जैसे ही इनका पलक झपकता था, जैसे ही इन्हें थोड़ा नींद आता था, तुरंत ये उठ खड़े होते थे। समथिंग वॉज रॉन्ग, इनको कुछ गलत लगता था, ठीक है। My chest felt strangely heavy, इनको सीना काफ़ी भारी लगता था, वो उठ के बैठ जाते थे, ठीक है। और जैसे ही वो उठ के बैठते थे उनका दोनों नाक खुल जाता था। My nasal passages almost instantly cleared, ठीक है। इनका जैसे ही लेटते थे नाक बंद हो जाता था, जैसे ही उठ के बैठते थे नाक खुल जाता था। And relieve the feeling in my chest, और उठ के बैठने से चेस्ट भी हल्का फील होता था इन्हें। क्यूरियस I thought, और ये काफ़ी उनको अजीब लगा, ठीक है। I lay back down and tried again, फिर से वो लेट जाते हैं और फिर से सोने का कोशिश करते हैं, लेकिन रिजल्ट फिर से same. I was on the point of disappearing into the land of Nod when something told me not to. फिर वो कोशिश करते हैं, क्या होता है देखिए, वो डिसअपियर होने वाले थे into the land of Nod, मतलब वो सोने ही वाले थे, उनका नींद लगने ही वाला था, तभी क्या ना क्या होता है, अंदर से उन्हें एक आवाज़ आता है कि नहीं सोना है, ठीक है, वो फिर से जाग जाते हैं। It must have been those emergency electrical impulses again. वो सोचते हैं कि वही शरीर में जो इमरजेंसी कुछ बेचैनी सा छा गया है इन्हें, जो इन्हें सोने नहीं दे रहा है, और ये बेचैनी पहले वाले बेचैनी से काफ़ी अलग था। This time I wasn't gasping for breath. पहले बेचैनी जब होता था तो इन्हें सांस का प्रॉब्लम हुआ करता था, लेकिन अभी इनको सांस का तो दिक्कत नहीं है। I was simply not allowed to go to sleep, बस इन्हें नींद ही नहीं आ रहा था, ठीक है। जैसे ही सोने जाते थे कुछ ना कुछ गड़बड़ होता था, सांस तो ठीक ठाक ले ही रहे थे। Sitting up once more immediately made me feel better. फिर से ये एक बार उठ के बैठते हैं और फिर फिर से इन्हें अच्छा फील होता है, नाक खुल जाता है, चेस्ट भी हल्का फील होता है। वही breathe freely and my chest felt fine, but as soon as I lay down my sinuses filled. जैसे ही लेटते थे उनका नाक बढ़ जाता था और चेस्ट फिर से अजीब लगने लगता था। तो ये क्या करते हैं, I tried propping myself upright against the wall. ये क्या, क्या करते हैं कि वॉल का सहारा लेके सोने का कोशिश करते हैं, लेकिन अब ये क्योंकि बैठ के सोना उतना ईजी नहीं है ना, तो इतना वो इनका बॉडी रिलैक्स नहीं हो पा रहा था और ये सो नहीं पा रहे थे।
I couldn't put my finger on the reason. ये एग्जैक्टली रीज़न नहीं पता कर पा रहे थे कि किस वजह से इन्हें नींद नहीं आ रहा है, बस इन्हें डर लग रहा था सोने से। A little voice inside me was saying that if I did I might never wake up. कहीं ना कहीं इनके अंदर से एक फीलिंग आ रहा था कि अगर मैं सोया तो हो सकता है मैं कभी उठूँ ही ना, इसलिए वो पूरा रात जग के ही गुजार देते हैं। समझ रहे? चलिए अगली सुबह क्या होता है, जो ड्राइवर है शैतान, वो क्या करता है, ऑथर को ले जाता है डार्चन मेडिकल कॉलेज में इलाज करवाने के लिए कि देखो भाई क्या हुआ इसे। द मेडिकल कॉलेज को अब डिस्क्राइब किया गया है। मेडिकल कॉलेज काफ़ी नया था और एक मोनास्ट्री की तरह दिख रहा था। बाहर में काफ़ी सॉलिड डोर था जो कि खुलता था बड़े से कोर्ट यार्ड में। हम लोग गए कंसल्टिंग रूम में जो कि काफ़ी अंधकार था, ठंड ठंडा था, ठीक है। और वहाँ पे एक तिब्बतन डॉक्टर था जो कि किसी भी टाइप का पैराफेरनेलिया नहीं था उसके पास। पैराफेरनेलिया मतलब किसी भी प्रोफेशन से रिलेटेड जो इक्विपमेंट होते हैं उसके पास नहीं था। जैसे जनरली डॉक्टर के पास वाइट कोट होता है, स्टेथोस्कोप होता है, ठीक है, वो सब चीज़ डॉक्टर के पास नहीं था, सिंपल सा दिख रहा था वो डॉक्टर, तिब्बतन डॉक्टर, ठीक है। No white coat, he look like any other Tibetan, normal Tibetan की तरह दिख रहा था। एक थिक पुल ओवर मोटा सा कोट पहना हुआ था और वुडन हैट पहना हुआ, सॉरी वुल वुली हैट पहना हुआ था। जब मैंने अपना सारा जो प्रॉब्लम है वो बताया स्लीपलेस का, सिम्टम्स का डॉक्टर को, एंड माई सर्टन एवर्जन मतलब फियर टू लाइंग डाउन, जैसे वो सोने जाते थे तो उन्हें डर लगता था, ये सारा बात वो डॉक्टर को बताते हैं। तो डॉक्टर रिस्ट में वेंस चेक करते हुए, कलाई में नस चेक करते हुए कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं हमारे ऑथर से, ठीक है। और सारा चीज़ जाँच परख के जो डॉक्टर है वो बोलते हैं कि इट इज़ अ कोल्ड, आपको ठंड लग गया है, ठीक है। अ कोल्ड ठंड लगाई है, साथ ही साथ इफेक्ट्स ऑफ ऑल्टीट्यूड, जो ऊंचाई का जो इफेक्ट है यही आपके साथ हो रहा है। I will give you something for it, मैं आपको कुछ दवाई दे देता हूँ। ऑथर हमारे पूछते हैं डॉक्टर से कि क्या मैं ठीक हो जाऊँगा ताकि मैं अपना कोरा कंप्लीट कर पाऊँ। कोरा याद है कि नहीं, जो माउंट कैलाश है इसका चक्कर लगाना है, इसको कोरा बोलते हैं, ठीक है। तो डॉक्टर बोलते हैं हाँ हाँ बिल्कुल आप ठीक हो जाएंगे, आप आराम से कोरा कंप्लीट कर पाएंगे। तो मैं मेडिकल कॉलेज से बाहर आ गया और हाथों में क्या लिया था मैं, एक ब्राउन एनवलप, मतलब एक ब्राउन एनवलप था। जैसे कि जनरली क्या होता है कि हम दवाई लेते हैं ब्राउन एनवलप में, है कि नहीं, आपने भी कभी लिया होगा। तो भूरे रंग का एनवलप था, उसमें फिफ्टीन स्क्रूज ऑफ पेपर, पंद्रह गांठ बनाए हुए थे, पंद्रह मतलब दवाई था वहाँ पे, ठीक है। I had a five day course, ये पंद्रह दवाई पाँच दिनों का कोर्स था, मतलब एक दिन में तीन बार, सुबह दिन में रात में खाना था इनको दवाई। Which I started right away, जो ऑथर सीधा लेना स्टार्ट कर देते हैं। मॉर्निंग का समय था ही क्योंकि वो अभी डॉक्टर को दिखाने गए थे। तो ब्रेकफास्ट, आफ्टर ब्रेकफास्ट पैकेज वो खोलते हैं दवाई का और उसमें से एक ब्राउन पाउडर निकलता है और उसे वो गर्म पानी से ले लेते हैं। वो सिनेमम दालचीनी की तरह टेस्ट कर रहा था।
फिर ऐसे करते करते लंच टाइम में भी वो दवाई लेते हैं, बेड टाइम में भी वो दवाई लेते हैं, और इन ये दवाई वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे थे कि क्या है एग्जैक्टली ये दवाई में। वो लोग देखने, वो दवाई तो देखने में छोटे छोटे थे, गोल थे, ब्राउन कलर के, ठीक है। अगर आप काफ़ी ध्यान से देखते तो आपको लगता है कि ये दवाई जो है वो शीप डंग है। जैसे आप मतलब फॉर एग्जांपल आप बकरी का टॉयलेट देखे होंगे, वैसा ही ये दवाई दिख रहा था। But of course I took them, लेकिन जो भी हो उन्होंने ये दवाई खाया। उस रात को चूँकि वो फुल डे कोर्स पूरा दिन भर का दवाई लिए हुए थे, सुबह में भी, दिन में भी, रात में भी, तो उस रात को वो काफ़ी अच्छे से सोए, लाइक अ लॉग, एक लकड़ी की ढेर की तरह। जैसे कि एक लकड़ी की ढेर को उठाना काफ़ी मुश्किल होता है, वैसे ही जब आप एक लॉग की तरह सोते हैं तो आपको उठाना काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक है। मरे हुए इंसान की तरह नहीं, लॉग की तरह वो सोए, ठीक है। चलिए, वंस ही सॉ, जैसे ही शैतान ने पता, शैतान ने पता किया कि मैं अब यहाँ पे ज़िंदा बच जाऊँगा, मेरा हेल्थ कंडीशन ठीक हो जाएगा, तो आ, शैतान क्या करता है, यहाँ से अब जाना शुरू कर देता है। शैतान को भी वापस कहाँ पर लौटना है, लासा में लौटना है, ठीक है। शैतान एक बुद्धिस्ट था, वो बोलता है कि बुद्धिस्ट लोग काफ़ी प्रैक्टिकल होते हैं। शैतान ऑथर को बोलते हैं कि अगर आप मर भी जाएँ तो वो ज़्यादा मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये मेरे बिजनेस के लिए ख़राब होगा क्योंकि मेरा एक पैसेंजर कम हो जाएगा अगर आप मरेंगे तो, ठीक है। चलिए, इतना बोल के शैतान चल देता है वहाँ से। अब डार्चन को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। Darchen didn't look so didn't look so horrible after a good night sleep. एक पूरा रात सोने का बाद डार्चन अब उतना बुरा दिख नहीं रहा था, ठीक है। अभी भी वो काफ़ी डस्टी था, धूल भरा था, पार्शियली डेरिलिक्ट मतलब एबंडेंट, कोई वहाँ पे आदमी था नहीं। Punctuated by heaps of rubble and refuse, हर जगह आपको कूड़े का ढेर देखने को मिलेगा। But the sun shone brilliantly in a clear blue sky, लेकिन ऊपर आसमान में काफ़ी क्लियर ब्लू स्काई था, उसमें सन शाइन कर रहा था। And the outlook across the plain to the south gave me a vision of the Himalayas commanded by a huge snow capped mountain. और मैं साउथ की तरफ देखा तो मुझे पता चला हिमालयस दिख रहा है। वहाँ पे एक काफ़ी बड़ा सा स्नो कैप्ड माउंटेन था जिसका नाम था गुरला मंडाता, ठीक है। With just a wisp of cloud suspended over its summit, और उसके जो चोटी है वहाँ पे क्लाउड्स भी बिखरा हुआ था। ये माउंटेन उन्हें दिखता है। फिर डार्चन के बारे में कुछ और भी बात बताया गया है, ठीक है, इसके बारे में देखिए। The town had a couple of rudimentary general stores, यहाँ पे कुछ बेसिक जनरल स्टोर्स थे, जैसे कि उसमें चाइनीज सिगरेट बिकते थे, सोप साबुन हो गया, कोल मतलब टूथपेस्ट, ये सब बिकता था, टूथब्रश, एज वेल एज जो प्रेयर फ्लैग्स है वो भी बिकते थे यहाँ पे। एक ऐसे ही एक जनरल स्टोर के सामने क्या देखने को मिलता है, men gathered in the afternoon for a game of pool.
दोपहर के समय में लोग इकट्ठा हो गए थे पूल खेलने के लिए, ठीक है। लेकिन ये पूल जो था, पूल का जो टेबल था काफ़ी डैमेज था, बैटर्ड था, ठीक है, और ये काफ़ी इनकॉन्ग्रुअस मतलब आउट ऑफ प्लेस दिख रहा था इस जगह में, ठीक है, क्योंकि ये पूल खेलने के लिए काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट होना चाहिए, शांत, उसमें खेला जाता है ये पूल साफ़ सुथरे माहौल में। लेकिन यहाँ पे ये पूल काफ़ी इनकॉन्ग्रुअस दिख रहा था, आउट ऑफ प्लेस, सूट नहीं कर रहा था इस प्लेस में। While nearby, women washed their long hair in the icy water of a narrow brook that babbled down past my guest house. तो जिस गेस्ट हाउस में ऑथर रुके हुए थे उसी के बगल से एक छोटा सा नदी निकल रहा था। उस नदी में काफ़ी ठंडा पानी, आइसी वाटर बह रहा था। इसी ठंडे पानी में जो महिलाएं थी वो अपने लंबे लंबे बालों को धो रही थी, ठीक है। Darchen felt relaxed and hurry unhurried. Darchen का माहौल कैसा था इस सिटी का कि काफ़ी रिलैक्स माहौल था, लोग एकदम शांति से बैठे हुए थे, किसी भी टाइप का हड़बड़ी नहीं था। लेकिन मेरे लिए एक इसमें काफ़ी एक सिग्निफिकेंट ड्रॉबैक देखने को मिला। डार्चेन में एक बुरा खबर सुनने को मिला ऑथर को। वो बुरा खबर क्या था? देर वर नो पिलग्रिम्स, कोई और दूसरा पिलग्रिम नहीं था। हमारे ऑथर अकेले यहाँ पे पहुँच गए थे कोरा कंप्लीट करने के लिए, और अकेले किसी भी तीर्थ यात्रा को करना उतना ईजी नहीं होता है। दूसरे लोग रहते तो झुंड में हो जाता, लेकिन कोई है नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक बैड न्यूज़ उन्हें, सैड न्यूज़ सुनने को मिला। I had been told that at the height of the pilgrimage season the town was bustling with visitors. Author को पता चलता है, किसी ने कोई ऑथर को बोलते हैं कि जब पिलग्रिमेज सीजन का जो मेन टाइम होता है उस टाइम में ये टाउन तो एकदम हसल बसल कर रहा होता है विजिटर्स से, काफ़ी शोर शराबा होता है यहाँ पे विजिटर्स का। और कई सारे विजिटर्स क्या करते हैं, अपना एकोमोडेशन, अपना लॉजिंग जैसे कि टेंट हो गया, वो सब लेके आते हैं और यहीं पे लगा के रहते हैं, ठीक है, कोई होटल में स्टे नहीं करते हैं। और ये जो पूरा सेटलमेंट है ये पूरा एकदम किनारे तक फैल जाता है, लोग पूरा किनारा तक इस पूरे टाउन को कैप्चर कर लेते हैं। I, uh, I had timed my arrival for the beginning of the season but it seemed I was too early. Author बोलते हैं कि मैंने अपना जो ये जर्नी है ये काफ़ी सीजन के शुरुआत में ही प्लान कर लिया था, इसलिए मुझे लगता है कि मैं थोड़ा जल्दी आ गया, अभी कोई नहीं आया है, मैं अकेला हूँ यहाँ पे। फिर एक दोपहर का समय ऐसे करके दिन बीतता जाता है, दिन बीतता जाता है। एक दोपहर का समय ऑथर बैठे हुए हैं और सोच रहे हैं कि मेरे पास क्या-क्या ऑप्शंस है, ठीक है। चाय पीते हुए, डार्चन का जो ओनली कैफ़े था वहाँ पे बैठे बैठे चाय पीते हुए सोच रहे हैं कि और मेरे पास क्या-क्या ऑप्शन है, वो क्या-क्या कर सकते हैं। अब थोड़ा सोचने के बाद ऑथर कंक्लूड करते हैं कि ऑप्शंस काफ़ी लिमिटेड है। Clearly I hadn't made much progress with my self help program on positive thinking. Author क्या कर रहे थे, एक सेल्फ हेल्प प्रोग्राम में इनरोल थे, ठीक है। इसमें सिखाया जा रहा था कि पॉजिटिव थिंकिंग कीजिए। अक्सर आप सुने होंगे कि आप जैसा अच्छा सोचेंगे तो अच्छा ही होगा आपके साथ, ठीक है। तो ऑथर तो अच्छा सोच ही रहे थे अपने बारे में, लेकिन उनके साथ अच्छा हो नहीं रहा था। आप देख ही रहे कि आप वहाँ पे या ऑथर जो है हमारे यहाँ पे फंस चुके हैं। तो वही ऑथर यहाँ पे बोलते हैं कि मैंने ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं किया है इस प्रोग्राम में, तभी मुझे पॉजिटिव थिंकिंग का उतना पॉजिटिव इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा है। बात अगर नहीं समझ रहे, चलिए।
इन माई डिफेंस, लेकिन यहाँ पे बोले थे कि सेल्फ हेल्प प्रोग्राम में उतना प्रोग्रेस नहीं किया है, लेकिन इसके लिए भी ऑथर के पास अपना बचाव है। वो डिफेंस में बोलते हैं कि चूँकि मैंने इतना सारा डिफ़िकल्टीज फेस किया सोने में, कुछ दिनों से अच्छा से नींद नहीं ले पाया मैं, उसलिए मैं इतना प्रोग्रेस, अच्छा प्रोग्रेस नहीं कर पाया इस प्रोग्राम में, ठीक है, पॉजिटिव थिंकिंग में उतना प्रोग्रेस नहीं कर पाया। लेकिन जैसे भी हो, मैं प्रोग्रेस करूँ या फिर ना करूँ, फिलहाल अभी मेरा सिचुएशन ये था कि मुझे सिर्फ एक ही ऑप्शन दिख रहा था, वो ऑप्शन क्या है, इंतज़ार करने का, कि बाकी पिल पिलग्रिम्स आएंगे तब उनके साथ वो कोरा करेंगे, ठीक है। चलिए, द पिलग्रिमेज ट्रायल, जो जो कोरा करने का जो रास्ता था वो वेल ट्रॉडन था, मतलब काफ़ी चला गया था उस पर, लोग काफ़ी इसको यूज़ करते थे, लेकिन उसको अकेला करना उतना ईजी काम नहीं था। कोरा जो है एक सीजनल टास्क है, बिकॉज कोरा करते वक्त ये माउंटेन का जब आप चक्कर लगाएंगे तो ये रास्ते में क्या मिलेगा, liable to blockage by snow, बर्फ से ब्लॉक हुआ हुआ मिल सकता है, ठीक है। I had no idea whether or not the snow had cleared, but I was but I wasn't encouraged by the chunks of dirty ice that still cling to the banks of Darchen's brook. बोल रहे हैं कि मुझे कोई आइडिया नहीं है कि इस रास्ते में जो स्नो था वो क्लियर किया गया है कि नहीं, लेकिन जो डार्चेन में एक छोटा सा नदी जो बह रहा था जिसमें से काफ़ी ठंडा पानी गुजर रहा था, उस नदी में जो बर्फ़ दिख रहे थे, इससे ऑथर गेस करते हैं कि इस रास्ते में भी स्नो होगा, ठीक है। फिर Since Tsetan had left, I hadn't come across anyone in Darchen with enough English. जब से सेतन गया था डार्चेन में उन्हें कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो इंग्लिश ठीक ठाक जानता हो, जो उन्हें इतना सिंपल क्वेश्चन का भी आंसर दे पाए कि रास्ते का बर्फ़ क्लियर किया गया है कि नहीं, ठीक है। तभी क्या होता है, ऑथर का मुलाकात होता है एक इंसान से जिनका नाम था नोरबू। इंपॉर्टेंट कैरेक्टर याद रखिएगा, ठीक है। नोरबू क्या है, देखिए, तक वो कैफ़े जो था डार्चन का इकलौता कैफ़े, वो स्मॉल था, डार्क था, का कैवर्नस, गुफे की तरह दिख रहा था, ठीक है, cavernous with a long metal stove that ran down the middle, और इसके ठीक बीचों बीच एक मेटल स्टोव रखा हुआ था, चूल्हा रखा हुआ था। फिर ये कैफ़े का और भी बात बताया गया कि इसके जो वॉल्स थे, सीलिंग्स थे, वो कवर्ड थे sheets of multi coloured plastic, अलग अलग कलर के प्लास्टिक का शीट से कवर था जो वॉल और सीलिंग थे वो, खासकर से ब्लू, रेड, वाइट कलर के प्लास्टिक से कवर थे। That is made into stout voluminous shopping bags sold all over China. और चाइना में इसी टाइप के प्लास्टिक से जो बैग्स है, शॉपिंग बैग्स, वो बनाए जाते थे। एंड इन चाइना में ही साथ साथ, चाइना में ही नहीं बल्कि साथ साथ एशिया के दूसरे कंट्रीज़ और यूरोप के भी कंट्रीज़ में इन प्लास्टिक्स का यूज़ किया जाता था शॉपिंग बैग्स बनाने के लिए, ठीक है। As such plastic must rate as one of China's most successful exports along the Silk Road today. और ये भी बात है कि आज के टाइम में चाइना का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जाने वाला चीज़ क्या है, प्लास्टिक है, और इस Silk Road के जरिए ही चाइना का ये एक्सपोर्ट इतना ज़्यादा होता है, ठीक है।
उस कैफ़े का और भी खास बात बताया गया है, उसमें एक ही विंडो था। उसी विंडो के बगल में मैं बैठा हुआ था और अपने नोटबुक के पेजेस को देख रहा था। I had also brought a novel with me to help pass the time. मैंने अपने साथ एक नोवेल भी लेके, मैं अपने साथ एक नोवेल भी लेकर आया हुआ था ताकि टाइम को पास कर पाऊँ। तभी क्या होता है, नोरबू आता है उस कैफ़े में, वो मेरे बुक को देखता है, मेरे पास आता है और पूछता है कि क्या वो मेरे बगल में बैठ सकता है कि नहीं उस रिकेटी टेबल पे। टेबल जो हिल रहा था, अनस्टेबल था, उस टेबल पे वो बैठ सकता है कि नहीं। और बोलता है कि you English, मतलब आपको इंग्लिश आता है क्या? चाय ऑर्डर करने के बाद वो पूछता है। तो मैंने कहा हाँ मुझे आता है। And we struck up a conversation. फिर हम दोनों का बात शुरू होता है, किन दोनों का, ऑथर का और नोरबू का। I didn't think he was from those parts because he was wearing a wind cheater and metal rimmed spectacles of a western style. Author सोचते हैं कि ये नोरबू जो है वो यहाँ का लोकल तो है नहीं, क्योंकि नोरबू एक विंड चीटर पहना हुआ था, मेटल रिम्ड स्पेक्टिकल्स पहना हुआ था वेस्टर्न स्टाइल का, तो ऑथर को लगा कि ये कहीं बाहर का है। बात करने पे पता चला कि वो एक तिब्बतन है, बट वर्कड इन बीजिंग, लेकिन वो बीजिंग में काम करता था Chinese academy of social sciences में, ठीक है, in the institute of ethnic literature यहाँ पे काम करता था। आई अज्यूम्ड, मैंने ऑथर ने ये अज्यूम कर लिया कि हो सकता है ये वो यहाँ पे कुछ फील्ड वर्क करने के लिए आया हुआ हो, क्योंकि काम करता है बीजिंग में, अब ये माउंट कैलाश में क्या कर रहा है टारचन में, ठीक है, तो वो सोचते हैं कि कहीं इसको कोई फील्ड वर्क दिया गया होगा, वो आके यहाँ पे कर रहा है। तो नॉर्बू बोलता है हाँ भी और नहीं भी, मैं अपनी फील्ड वर्क कर भी रहा हूँ नहीं भी कर रहा हूँ, क्योंकि वो यहाँ पे क्या करने आया हुआ है, कोरा करने आया हुआ है। ये सुनते ही ऑथर का जो दिल है वो जंप, मतलब खुशी से भर आता है कि चलो एक कंपेनियन तो मिला, साथ में अब दोनों मिलकर कोरा कर लेंगे, ठीक है। नोटबुक जो था वो एकेडमिक पेपर्स लिख रहा था कैलाश कोरा के बारे में और उसके इंपॉर्टेंस के बारे में बुद्धिस्ट literature में, ठीक है। For many years he told me but he had never actually done it himself. तो एकेडमिक पेपर लिखने के लिए काफ़ी डीप नॉलेज होना पड़ेगा, इसलिए वो यहाँ पे खुद ही करने के लिए आया कोरा, जो भी एक्सपीरियंस होगा वो उस एकेडमिक पेपर में लिखेगा, ठीक है। When the time came for me to tell him what brought me to Darchen, his eyes lit up. तो नोरबू ने तो अपना रीज़न बता दिया कि वो क्यों यहाँ पे कोरा करने आया हुआ है। ऑथर ने भी अपना रीज़न बताया कि वो यहाँ पे क्या करने आया है। तो जब ऑथर ने बताया कि वो भी यहाँ पे कोरा करने के लिए आए हुए हैं, तो ये सुनकर नोरबू का आइज़ भी, आँख भी चमक उठा, वो भी एक्साइटेड हो गया कि चलो दोनों को साथ ही मिल गया। We could be a team, he said excitedly. काफ़ी एक्साइट होकर वो बोलता है कि चलो हम दोनों तो टीम बन सकते हैं, दो एकेडमिक से हम दोनों, दो जो कि लाइब्रेरी से भाग चुके हैं, ठीक है। मतलब दोनों यूजुअली रूम में बैठ के स्टडी करते हैं, लेकिन आज यहाँ पे वो फील्ड स्टडी करने आए हुए हैं, ऐसा वो रिलेट करते हैं Norbu. Perhaps my positive thinking strategy was working after all. तो अब उन्हें जो कि एक कंपेनियन मिल चुका था, अब ऑथर सोचते हैं कि उनका जो कैंप, जो प्रोग्राम था पॉजिटिव थिंकिंग वाला, वो काम कर रहा है, वो अच्छा सोच रहे थे, अब उनके साथ अच्छा हो गया, ठीक है।
फिर आगे लिखा है, my initial relief at meeting Norbu who was also staying in the guest house was tempered by the realization that he was almost as ill equipped as I for the pilgrimage. तो शुरू शुरू में तो ऑथर काफ़ी खुश थे नोरबू से मिलने के बाद, मिलने के बाद कि चलो एक कंपेनियन मिल गया, लेकिन ये खुशी ज़्यादा देर तक लास्ट नहीं किया। ऑथर को ये बात रियलाइज़ हो गया कि ये नोरबू भी उनके ही तरह उतना ही इल इक्विप्ड है, उतना भी, उतना ही नौसिखिया है इस फील्ड में, ठीक है, उनको भी ज़्यादा चीज़ मालूम नहीं है। नोरबू लगातार बोल रहा था कि वो काफ़ी मोटा है, ठीक है, उसके लिए ये कोरा कंप्लीट करना काफ़ी मुश्किल टास्क होगा। वो बोलता था very high up, he kept reminding me so tiresome to walk, ये वॉक करना काफ़ी मुश्किल है, चढ़ाने बहुत, ठीक है। He wasn't really practicing Buddhist it transpired, ऐसा लग रहा था कि वो बुद्धिस्ट तो प्रैक्टिस नहीं करता है, बट ही हैड इंथुजियाज्म, लेकिन उसके अंदर एक जोश था, and he was of course Tibetan, और वो एक तिब्बतन था, ठीक है। Although I had originally envisaged, मतलब imagined, making the trek in the company of devout believers, on reflection I decided that perhaps Norbu would turn out to be the ideal companion. Author के दिमाग में शुरू से ये बात बैठा हुआ था, वो इमेजिन करके रखे हुए थे कि वो ये जो कोरा है इसको वो डिवाउट बिलीवर्स, जो बहुत ही अच्छे भक्त होते हैं, ठीक है, उनके साथ वो इसको कंप्लीट कर रहे होंगे इस कोरा को। लेकिन थोड़ा सोचने के बाद ऑथर को ये बात रियलाइज़ हुआ कि नहीं, नोरबू ही मेरा अच्छा साथी होगा इस कोरा को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। He suggested we hire some yaks to carry out luggage. Norbu suggest करता है कि चलो कुछ याक्स हायर कर लेते हैं जो कि हमारे सामान को कैरी करेगा। ये बात, ये सजेशन सुनकर ऑथर को काफ़ी अच्छा लगा, ठीक है, कि चलो समझदार आदमी के साथ वो जा रहा है। He had no intention of prostrating himself all round the mountain. Norbu का ये मन तो था नहीं कि वो प्रोस्ट्रेट करते हुए, मतलब लाइंग डाउन फेस डाउन, लेट के, बहुत लोग क्या करते हैं लेट के उसका चक्कर लगाते हैं, ठीक है, किसी का मन्नत होता है तो, तो ऐसा कुछ करने का नोरबू का मन नहीं था। वो बोलता है कि नॉट, मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है। Collapsing across the table in hysterical laughter, और हंसते हंसते वो टेबल पे लोटपोट हो जाता है, गिर गुड़ के बोलता है कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। It wasn't his style, और इस तरीके से बिहेव करना नोरबू का स्टाइल नहीं था। And anyway his tummy was too big, और जो भी हो, जब वो नोरबू हंस रहा था तो ऑथर ऑब्जर्व करते हैं कि उसका पेट काफ़ी निकला हुआ है नोरबू का, ठीक है, और उसके लिए ये पॉसिबल था भी नहीं। बस इसी के साथ ये पूरा जो स्टोरी था वो एंड हो गया, Silk Road. उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा स्टोरी समझ में आ गया होगा। डिफिकल्ट था लेकिन उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हुआ होगा। चलिए, तो यही था ये स्टोरी। वीडियो अगर अच्छा लगा है आपको तो आप तीन काम कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.